मुझे नौजवान पीडियों को ये पता होना चाहिए यही सिक्की में जहां पर शौर ये वीरों की गाताएं भी लिखी गई है मुंबई से हम सुबे तीन मजे निकले हम धरगर में जाने का प्रयास करते आक लोगों को मिलने का प्रयास करते झाल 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 यह किलिंग पॉंग में यह मंगल बस्ती में हम सुएश गुरूंग की साथ खड़े हैं सुएश गुरूंग जिनके पिताजी ने इस हिंदुस्तान के लिए शहादत देने के पश्षात हिंदुस्तान को सुरक्षित रखने के लिए अपने प्राणों का बलिदान कर दिया है आप देख रहे हो यहाँ पर की आजुबजु की परिस्तितियों में यह पूरा जंगल है और इस जंगल में यह छोटा सुएश गुरूंग जिसकी उम्र दस साल है चटवी कक्षा में पढ़ता है इसने अपने पिताजी को तभी देखा ही नहीं था लेकिन पिछले कई वर्षों से इसी जंगलों में रहते हुए अपने देश के लिए कुछ करना है कुछ बनना है ऐसा सपना देखते हुए यह हमारा चोटा सा सैनिक सुएश गुरूंग यहाँ पर आज हमारे साथ खड़ा है सुएश पर आज हमारे साथ खड़ा है अगले दस साल तक अतरवा फांडेशन इसके उपर मेहनत करेंगे और इसको आगे चलके आर्मी में अफिसर बनाने के लिए हम सब लोग मिल के प्रयास करेंगे हमारे साथ खड़ा है भूल न जाना भारत के लोगों इन वीरों की कुर्बानी भूल न जाना भारत के लोगों इन वीरों की कुर्बानी यूँ जान भी दे दे हस हस के के मौत भी हो गई दीवानी भूल न जाना भूल न जाना इन वीरों की कुर्बानी झाल झाल